परिचय। स्कूल में अब समय खाने का समय है। आप और आपके दोस्त लॉन में हैं। अचानक एक चमकदार रोशनी आपकी आँखों से टकराती है। आप और आपके दोस्त वहाँ से दूसरी तरफ़ हो जाते हैं। इस बार ये चमकदार रोशनी आपके एक दोस्त से टकराती है। लगता है जैसे ये चमकदार रोशनी आपके पीछे पीछे चल रही है। आप भ्रमित हो जाते हैं। आप इधर उधर देखते हैं। तभी आपको थोड़ी दूरी पर आपका दोस्त अमन अपने हाथ में एक आईना लिए नज़र आता है। अब आपको पता चलता है कि इस शरारत के लिए अमन जिम्मेदार था, लेकिन उसने ऐसा कैसे किया, इस बारे में आपको पता नहीं है। इस पाठ में हम प्रकाश, छाया और परावर्तन के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। प्रकाश को परिभाषित करना, चमकदार चीज़ों को परिभाषित करना, पारदर्शी, पारभासी और अपारदर्शी चीज़ों के बीच अंतर बताना, छाया कैसे बनती है इस बारे में जानना, छाया के लक्षणों की सूची बनाना, एक पिन होल कैमरे के कार्य को समझाना, रोशनी के परावर्तन को परिभाषित करना। प्रकाश क्या है? रात का समय है और आप घर के अंदर कदम रखते हैं। चारों तरफ़ अंधेरा है। सब कुछ काला लगता है। आप कुछ भी देख नहीं पाते। आपके पिता लाइट जला देते हैं। अब आप सब कुछ साफ़ साफ़ देख पा रहे हैं। इसका मतलब प्रकाश देखने की योग्यता देता है। इसीलिए प्रकाश को ऊर्जा का एक रूप कहते हैं, जो हमें चीज़ों को देखने की योग्यता देता है। चमकदार चीज़ें। आपको स्कूल पहुँचने में देरी हो रही है। आपको अपने मोजे नहीं मिल रहे हैं। आप उन्हें कबर्ड में ढूंढते हैं। कबर्ड में क्योंकि अंधेरा है, इसलिए आप ट्यूबलाइट जला लेते हैं। मोजों को ढूंढ लेने के बाद आप लाइट बुझा देते हैं, क्योंकि वहाँ दिन की पर्याप्त रोशनी है। हमने अभी दो तरह के प्रकाश की बात की, ट्यूबलाइट से आने वाला प्रकाश और दिन का प्रकाश, यानी सूरज से आने वाली रोशनी। सूरज की रोशनी प्राकृतिक होती है, जबकि ट्यूबलाइट की रोशनी कृत्रिम होती है। जिन चीज़ों की रोशनी अपनी होती है, उन्हें चमकदार चीज़ें कहा जाता है। इस प्रकार हमारे उदाहरण में सूर्य और ट्यूबलाइट दोनों ही चमकदार चीज़ों के उदाहरण हैं।
सूर्य एक प्राकृतिक चमकदार चीज़ है और ट्यूबलाइट कृत्रिम, मानव निर्मित चमकदार चीज़ है। चमकदार चीज़ें प्रकाश का स्रोत होती हैं। पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी चीज़ें। चीज़ों को पारदर्शी, पारभासी या अपारदर्शी इस आधार पर कहा जाता है, जिस तरह वे प्रकाश के साथ पेश आती हैं। जिन चीज़ों में से प्रकाश आर पार गुजर जाता है, उन्हें पारदर्शी चीज़ें कहा जाता है। किसी पारदर्शी चीज़ में से उस पर पड़ने वाला अधिकतर प्रकाश दूसरी ओर निकल जाता है, इसलिए हम उनके आर पार देख सकते हैं। शीशा, साफ़ हवा और शुद्ध पानी आदि पारदर्शी चीज़ों के उदाहरण हैं। जिन चीज़ों के आर पार प्रकाश नहीं गुजर पाता, उन्हें अपारदर्शी चीज़ें कहा जाता है। परिणाम स्वरूप हम उनके आर पार नहीं देख सकते। जब प्रकाश किसी अपारदर्शी चीज़ पर पड़ता है तो इसकी छाया दूसरी ओर बन जाती है। लकड़ी, धातु की शीट, गहरे रंग वाली प्लास्टिक और पत्थर आदि अपारदर्शी चीज़ों के उदाहरण हैं। जो चीज़ें आंशिक रूप से पारदर्शी और आंशिक रूप से अपारदर्शी होती हैं, उन्हें पारभासी चीज़ें कहा जाता है। प्रकाश इनमें से छितर कर या डिफ्यूज होकर गुजरता है। फ्रॉस्ट किया गया शीशा, ट्रेसिंग पेपर, ग्रीस्ड पेपर आदि पारभासी चीज़ों के उदाहरण हैं। प्रकाश कैसे चलता है? आप और आपका भाई आशीष स्कूल से अभी-अभी लौटे हैं। आपकी माँ आप दोनों को पीने के लिए लेमनेड देती हैं। आपका शरारती भाई ग्लास में से स्ट्रॉ को निकालकर उसमें से आपको देखने की कोशिश करता है। कुछ समय बाद ये पतली स्ट्रॉ मुड़ जाती है। अब जब आशीष इसमें से आपको देखने की कोशिश करता है तो वो सफल नहीं हो पाता। क्या आपके भाई की ये गतिविधि कुछ साबित करती है? जी हाँ, करती है। ये साबित करती है कि प्रकाश एक सीधी रेखा में ही चलता है। छाया का निर्माण। रविवार की सुबह आप दूध खरीदने बाज़ार जा रहे हैं। सूर्य सामने से आप पर चमक रहा है। आपको अपने पीछे ज़मीन पर अपनी छाया नज़र आती है। उसी दिन शाम को आप पार्क में फुटबॉल खेलते हैं। सूर्य की किरणें आपकी कमर पर पड़ रही हैं। अब आपको अपनी छाया ज़मीन पर अपने सामने नज़र आती है। कुछ समय बाद सूर्य छिप जाता है। अब आपको कोई छाया नज़र नहीं आती।
आप भ्रमित हो जाते हैं। आप जानना चाहते हैं कि छायाओं का निर्माण कब होता है। आप ये भी जानने को उत्सुक हैं कि किस दिशा में छायाओं का निर्माण होता है। छायाओं का निर्माण तब होता है जब प्रकाश के रास्ते में कोई अपारदर्शी चीज़ रख दी जाती है। छायाओं को केवल एक स्क्रीन पर ही देखा जा सकता है। ज़मीन, कमरे की दीवारें, इमारत और ऐसी ही दूसरी सतहें छायाओं के लिए पर्दे का काम करती हैं। छायाओं का निर्माण रोशनी के स्रोत की विपरीत दिशा में भी होता है। सुबह क्योंकि सूर्य आपके मुँह की ओर था, इसलिए छाया आपके पीछे थी। शाम को सूर्य आपके पीछे था, जिस कारण छाया आपके सामने बनी। जब सूर्य छिप गया तो कोई रोशनी नहीं थी, इसलिए कोई छाया भी नहीं थी। छायाओं के लक्षण। आपने अभी छायाओं के बारे में कुछ दिलचस्प तथ्यों को जाना। आइए अब छायाओं के कुछ महत्वपूर्ण लक्षणों की लिस्ट बनाएँ। छाया का निर्माण तब होता है जब प्रकाश किसी अपारदर्शी चीज़ पर पड़ता है। छाया का निर्माण उस दिशा में होता है जो प्रकाश के स्रोत के विपरीत होती है। छाया की बाहरी आकृति चीज़ की बाहरी आकृति से मेल खाती है। प्रकाश जितना चमकदार होगा, छाया उतनी ही घनी होगी। प्रकाश या चीज़ का रंग कुछ भी क्यों ना हो, छायाएँ हमेशा गहरे रंग की होती हैं। प्रकाश का स्रोत किसी चीज़ के जितना नज़दीक होगा, छाया उतनी ही बड़ी होगी। प्रकाश का स्रोत चीज़ से जितना दूर होगा, छाया उतनी ही छोटी होगी। Pin hole camera. Pin hole camera एक लाइट प्रूफ बॉक्स होता है, जिसमें एक ओर एक छोटा सा छेद होता है। किसी चीज़ से आने वाला प्रकाश इस सुराख में से गुजरता है और उससे इस बॉक्स की विपरीत साइड में उस चीज़ की उल्टी छवि बनती है। आइए जानें कि कोई पिन होल कैमरा कैसे बनाया जाता है। कोई कार्डबोर्ड या टिन का बॉक्स लें। इस बॉक्स की एक साइड को काटकर खोल लें और उसके ऊपर एक ट्रेसिंग पेपर चिपका दें। जिस तरफ़ आपने ट्रेसिंग पेपर चिपकाया है, उससे उल्टी ओर वाली साइड में बीच में एक छोटा सा छेद कर लें। अब इस बॉक्स को चारों ओर से बंद कर दें। पिन होल कैमरा इस्तेमाल के लिए तैयार है। अब छेद वाली साइड को किसी प्रकाशमान चीज़ की ओर करें। इस चीज़ की छवि ट्रेसिंग पेपर पर बन जाएगी।
इस छवि का आकार निम्न बातों पर निर्भर करता है। स्क्रीन और सुराख के बीच जितनी अधिक दूरी होगी, छवि उतनी ही बड़ी बनेगी। छवि जितनी बड़ी होगी, उतनी ही धुंधली होगी। चीज़ और सुराख के बीच जितनी अधिक दूरी होगी, छवि उतनी ही छोटी होगी। परावर्तन। आपके स्कूल में रेसेस के दौरान अमन ने आपके चेहरे पर एक चमकदार रोशनी को चमकाया। उसने एक आईने के ज़रिए ऐसा किया, लेकिन उसने ऐसा किया कैसे? उसने आईने के ज़रिए सूर्य की रोशनी को आपकी दिशा में डिफ्लेक्ट किया। अमन की ये शरारत ये साबित करती है कि कोई आईना खुद पर पड़ने वाले प्रकाश की दिशा को बदल देता है। किसी चमकदार सतह द्वारा प्रकाश की दिशा में परिवर्तन को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। प्रकाश ऊर्जा का एक ऐसा रूप है जो चीज़ों को देखने लायक बनाता है। प्रकाश एक सीधी रेखा में चलता है। जिन चीज़ों से होकर प्रकाश गुजर सकता है, उन्हें पारदर्शी चीज़ें कहा जाता है। जिन चीज़ों से होकर प्रकाश नहीं गुजर पाता है, उन्हें अपारदर्शी कहते हैं। जो चीज़ें आंशिक रूप से पारदर्शी होती हैं और प्रकाश को अपने आर पार फैलाकर गुजारती हैं, उन्हें पारभासी या अर्ध पारदर्शी कहते हैं। जब किसी अपारदर्शी चीज़ को रोशनी के रास्ते में रखा जाता है तो ये चीज़ एक छाया बनाती है। जब कोई चमकदार सतह प्रकाश की दिशा को परिवर्तित करती है तो इसे रोशनी का परावर्तन कहते हैं।